दोस्तों अभी हम आई हुए है अपने गाउं जा रहेते तो रास्ते में यह गन्य की मील पड़ी है तो यहाँ पे गुड़ बनता है तो मैं आपको दिखा रहा हूँ गुड़ किदर बन रहा है तो देखिए मेरे पीछे वो देख रहे है न आप वहीं गुड बन रहा है तो देख सकते हैं वहाँ गुड बन रहा है और गन्ने की पिराई होती है तो अभी हमने वहाँ से जूस मगाया है तो सहर वाले इलाके में गन्ने का एक गिलास बीस रुपे चालिस रुपे ऐसे मिलता है तो हमारा गाउं है यहाँ पे तो हमें एक बोतल ले आए हैं तो हमें तो ऐसे ही मिल गया है क्योंकि हम तो यहीं के रहने वाले हैं तो अभी हम देखते हैं कि जूस कैसा है मिलता है तो दोस्तों चलिए आपको दिखाते हैं दूसरे केमरे से तो ये देखिए चारुप तरफ ये बिखरा पड़ा गन्ये का जो मैट्रीरियल बसता है जूस निकालने के बाद और इधर दिखाते हैं कैसे जूस निकल रहा है बहुत बड़ी मसीन लगा रखिए जिसमें एक साथ बूड बनाये जाएगा तो दोस्तों तो देखे हमारा जूस आ गया है बोतल में ले आए हैं कि अ कि यह बना चलाए बनने की बुषिए कि सुप्सान निक्ड़ा कि बड़ी कारिक पिन लगा बबने की कालए इस डिखें लुषिए को बड़ा कि बुषिए ले लेगे प्लागे के लिईना झालागे यहाँ लेगा बड़ागे यहना जुषिए तो जूस बहुत बढ़िया था तो दोस्तो ऐसे वीडियो में बने रहे हैं वीडियो आपको बहुत मज़ेदार मिले की तो चलते हैं अपने गाउं के तरफ दोस्तो हम अपने ननिहाल के रास्ता पकड़ लिये हैं यह देखिए यह ननिहाल रास्ता जाएगा और खेतों के ब अब तो इसे पक्का रोड बना दिया गया है और चारो तरफ के नजारे देखिए इस समय गेहूं जो है खेतों में लगा हुआ है और सरसों तो महीने बाद या देड़ महीने बाद यह फसल कटने लाइक हो जाएगी कट जाएगी और उसके बाद फिर ये खेत खाली हो जाएगे फिर नेश्ट जो सीजन आता है सबजियों का वो लगाई जाएगी इसमें तो देखिए चारो तरफ खेती खेत है चारो तरफ खेती खेती है और एकदम सुथ हवा मिलती है यहाँ पे कोई पल्यूसन नहीं है तो देख सकते हैं चारो तरफ एकदम ग्रीन माहोल हो रखा है तो दोस्तो नेश्ट पार्ट इसका जल्दी लाओंगा मैं और भी तो दोस्तो ये वीडियो हम यहीं पर खतम करते हैं और चैनल सस्क्राइब करके रखे ताकि जैसी नेश्ट वीडियो आए तो आप मिस ना कर सको तो क्या नजारा है तो अभी तो बहुत ही वीडियो बाकी है दोस्तो एक वीडियो में मैं आपको नहीं सारा चीज दिखा सकता हूँ क्योंकि उतना टाइम आपके पास भी नहीं होगा तो मैं छोटी छोटी वीडियो 6-6-7 मिनट की ऐसे अपलोड करूँगा तो जल्दी मि एक नेश्ट वीडियो में मिलते हैं चैनल सस्क्राइब करके और बेल आइकन ओन करके रखिए